देश के दो राज्यों में आज बीजेपी और कॉंग्रेस के टककर चल रही है दो अलग अलग तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं गुजरात और उतरप्रदेश के अमेठी की देखे ये दो तस्वीरे राहुल के गढ़ अमेठी में जहां अमिल शाह, यूपे के सीम, योगिया दित्यनात इस्मृती इरानी मौजूद हैं तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के गढ़ गुजरात में पहुंचे हुए हैं राहुल गांधी 1995 से बीज के दो सालों को अगर छोड़ दिया जाय तो लगातार बीजेपी का शासन है गुजरात में तो वहीं अगर अमेठी की बात करें तो बहाँ पर संसदिय अब तक 15 चुनाब हुए हैं जिनमें 13 बार कॉंग्रिस ने बहाँ पर काबिज किया है जिन में से 9 बार तो सरफ गांधी परिवार के चहरे ही रहे हैं अमेठी में जबके सरफ एक बार साल 1998 में बीजेपी की जीत हुई है इस बार यानि के साल 2019 में बीजेपी की कोशिश है राहुल गांधी को हराने के और इसी वज़ज़से राहुल के अमेठी में अमिर शाह एक बड़ी राली को कुछी देर में संबोधित भी करेंगे और वहाँ पर एक बड़ा कारुक्रम बीजेपी के ओर से ओगनाईस किया गया है जिसके तस्वीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं लेकिन बीजेपी के गड़ गुजरात में पहुँचे राहुल गांधी ने किस तरह से एक बार पर से अमिर शाह पर साधा है निशाना ट्वीट करके अब वो जल्दी से आपको दिखा देते हैं अमिर शाह के बेटे पर बोले राहुल गांधी बेटी बचाओ का बेटा बचाओ में अद्भुत परिवर्तन जैशा जादा खा गया इस तरह से कटाक्ष करने की कोशिश राहुल गांधी की तंच कस्ते हुए ये ट्वीट किया है उन्होंने